आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे और आप लोगों की Allahabad high court group D परीक्षा की तैयारी बेहतर चल रही होगी। तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखेगा, भारत की नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति की घोषणा किस वर्ष की गई थी? उन्नीस सौ अड़सठ, उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ छियानवे। भारत की नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति की जो घोषणा है ना, वर्ष उन्नीस सौ छियासी में की गई थी। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वी। दूसरा क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, निम्नलिखित में से कौन सा संविधान संशोधन यह कहता है कि ग्राम पंचायत में एक तिहाई सीटें महिलाओं के लिए आरक्षित होनी चाहिए? इक्यासीवा, चौरासीवा, इकहत्तरवा या तिहत्तरवा? तिहत्तरवा संविधान कहता है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न, पंचायत स्तर पर राज्य सरकार का प्रतिनिधित्व कौन करता है? ग्राम सेवक, ग्राम मुखिया, सरपंच, पंचायत समिति। पंचायत स्तर पर राज्य सरकार का प्रतिनिधित्व कौन करता है? तो मेरे प्यारे बच्चों, ग्राम सेवक करता है। तो अगर मैं आंसर की बात करूं तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखेगा, एक मकान की छत से भूमि की ओर एक पत्थर गिराया जाता है, उस पत्थर की गतिज काइनेटिक ऊर्जा अधिकतम कब होगी? उसे गिराने के तुरंत बाद, उसके आधी दूरी तक पहुंचने के बाद, भूमि पर पहुंचने के ठीक पहले, भूमि पर पहुंचने के बाद। आंसर हो जाएगा भूमि पर पहुंचने के बाद। तो सी ऑप्शन जो है ये करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न हमारा है, उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी तक पाकिस्तान की राजधानी थी इस्लामाबाद, कराची, लाहौर, हैदराबाद। उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी तक पाकिस्तान की राजधानी क्या थी? कराची। तो आंसर क्या हो जाएगा? तो मेरे प्यारे बच्चों, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न हमारा है, भारत की कॉफी अनुसंधान संस्थान ये कहां पर स्थित है? एरकाट, वेनाड, कुर्ग, कोयम्बटूर। भारत की कॉफी अनुसंधान संस्थान ये कहां पर स्थित है? तो मेरे प्यारे बच्चों, भारत की कॉफी अनुसंधान संस्थान जो है ना, ये कुर्ग में स्थित है। तो अगर मैं आंसर की बात करूं तो प्यारे बच्चों, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। सातवां क्वेश्चन, किस कारण से स्टोन कैंसर होता है? अम्ल वर्षा, विश्वव्यापी तापन, रेडियोधर्मिता, जीवाणु क्रिया। किस कारण से स्टोन कैंसर होता है? अम्ल वर्षा के कारण स्टोन कैंसर होता है। तो आंसर क्या हो जाएगा? तो मेरे प्यारे बच्चों, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
आठवां क्वेश्चन देखिएगा, सूचना का अधिकार अधिनियम किस वर्ष में पारित हुआ था? 2001, 2005, 2004 या 2002? सूचना का अधिकार अधिनियम वर्ष 2005 में पारित हुआ था। तो अगर मैं आंसर की बात करूं तो प्यारे बच्चों आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखिएगा, बैटरियों में कौन सा एसिड संग्रहित स्टोर होता है? Sulphuric acid, nitric acid, hydrochloric acid, acetic acid. बैटरियों में कौन सा एसिड संग्रहित स्टोर होता है? Sulphuric acid. तो आंसर क्या हो जाएगा? तो मेरे प्यारे बच्चों आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। दसवां क्वेश्चन देखिएगा, फूल गोभी के पौधे का उपयोगी भाग कौन सा होता है? भूमिगत डंठल, जड़, ताजा पुष्प समूह, पत्ते। फूल गोभी के पौधे का उपयोगी भाग कौन सा होता है? ताजा पुष्प समूह। ऑप्शन नंबर सी जो है ये करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि कनिष्क कब राज सिंहासन पर आरूढ़ हुए? 108 ईसा पूर्व में, 78 ईस्वी पूर्व में, 78 ईसा पूर्व में, 128 ईसा पूर्व में। कनिष्क कब राज सिंहासन पर आरूढ़ हुए थे? 78 ईसा पूर्व। तो आंसर क्या हो जाएगा? तो मेरे प्यारे बच्चों आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखिएगा, अकबर के समय मुगल सूबों प्रांतों की संख्या 15 थी और औरंगजेब के समय बढ़कर हो गई है 16, 18, 21 या 24? 21 हो गई थी। तो अगर मैं आंसर की बात करूं तो प्यारे बच्चों आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तेरहवां क्वेश्चन है, अंतिम रूप से जजिया कर समाप्त करने वाला मुगल बादशाह था अकबर, जहांगीर, शाहजहां, मोहम्मद शाह रंगीला। अंतिम रूप से जजिया कर समाप्त करने वाला मुगल बादशाह कौन था? तो अंतिम रूप से जजिया कर समाप्त करने वाला मुगल बादशाह था मोहम्मद शाह रंगीला। तो अगर मैं आंसर की बात करूं आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न, कौन राज्य योजना बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में कार्य करता है? राज्यपाल, मुख्यमंत्री, विरोधी पक्ष के नेता, स्पीकर। कौन राज्य योजना बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में कार्य करता है? तो मेरे प्यारे बच्चों मुख्यमंत्री करता है। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वी।
पंद्रहवां क्वेश्चन, मछली का एयर ब्लैडर वायु आशय किस रूप में कार्य करता है? सहायक श्वसन अंग, द्रव स्थैतिक अंग, सहायक श्वसन अंग और द्रव स्थैतिक अंग, मुख्य श्वसन अंग। मछली का एयर ब्लैडर वायु आशय किस रूप में कार्य करता है? सहायक श्वसन अंग और द्रव स्थैतिक अंग। आंसर क्या हो जाएगा? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। श्री अरविंद को किस मामले में गिरफ्तार किया गया था? अलीपुर बम मामला, कोल्हापुर बम मामला, लाहौर षड्यंत्र मामला, काकोरी मामला। श्री अरविंद को किस मामले में गिरफ्तार किया गया था? अलीपुर बम मामला। तो अगर मैं आंसर की बात करूं तो प्यारे बच्चों आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। किसने अकबर को जिल ए इलाही खुदा की परछाई एवं फर ए इज़दी खुदा से निकलने वाली रोशनी कहा? अबुल फजल, फैजी बदायूनी, इनमें से कोई नहीं। किसने कहा था? तो प्यारे बच्चों ये कहा था अबुल फजल ने। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। यहां से देखिए अकबर से दो क्वेश्चन बन जाते हैं। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि दीन ए इलाही की स्थापना किसने की थी? अकबर के द्वारा की गई थी। कब की गई थी? 1581 ईस्वी को। ठीक है, बुलंद दरवाजा का निर्माण जो है ये भी अकबर के द्वारा ही करवाया गया था। अगला प्रश्न देखेगा सभी बच्चे। अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से कौन से सार्वजनिक उपक्रमों को महारत्न का दर्जा नहीं दिया गया? SAIL, BHEL, ONGC, Coal India Limited. Answer हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों भेल। तो बी ऑप्शंस जो है करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस की ओर। उन्नीसवां क्वेश्चन हमारा है, सुभाष चंद्र बोस ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से निकलने के बाद किस पार्टी की स्थापना की थी? Indian National Army, Republican Party, Forward Bloc, Socialist Party. Subhash Chandra Bose ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से निकलने के बाद किस पार्टी की स्थापना की थी? फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी, फॉरवर्ड ब्लॉक पार्टी की स्थापना की थी। तो आंसर क्या हो जाएगा? तो मेरे प्यारे बच्चों आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। जो चित्रकला के शत्रु हैं मैं उनका शत्रु हूं, किस मुगल शासक ने कहा? अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब। जो चित्रकला के शत्रु हैं मैं उनका शत्रु हूं, ये कहा था जहांगीर ने। तो आंसर क्या हो जाएगा? तो मेरे प्यारे बच्चों आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर we correct हो जाएगा। अब यहां पर आपको एक बात और ध्यान रखना है कि जहांगीर ने गुरु अर्जुन देव की जो हत्या है वो जहांगीर के द्वारा करवाई गई थी।
अगला प्रश्न हमारा है, डब्ल्यू टी ओ किस वर्ष अस्तित्व में आया? 1977, 1985, 1995 या 1950? डब्ल्यू टी ओ किस वर्ष अस्तित्व में आया था? वर्ष उन्नीस सौ पचानवे में। पूरी डेट याद कर लीजिए, 1 जनवरी उन्नीस सौ पचानवे। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किसे ब्लू प्लेनेट कहा जाता है? शनि, पृथ्वी, बृहस्पति या मंगल? किसे ब्लू प्लेनेट कहा जाता है? तो ब्लू प्लेनेट जो है ना, ये पृथ्वी को कहा जाता है। तो आंसर क्या हो जाएगा? तो मेरे प्यारे बच्चों, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखेगा, किस प्रदेश में ब्रिटिश के विरुद्ध बिरसा मुंडा का संचलन रहा था? पंजाब, छोटा नागपुर, तराई, मणिपुर। किस प्रदेश में ब्रिटिश के विरुद्ध बिरसा मुंडा का संचलन रहा था? छोटा नागपुर। तो आंसर क्या हो जाएगा? तो मेरे प्यारे बच्चों, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वी। अगला प्रश्न हमारा है, बायो बायोकॉम सत्याग्रह 1924 से 25 ये कहाँ चलाया गया? केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश। बायोकॉम सत्याग्रह 1924 से 25 के बीच में कहाँ पर चलाया गया था? तो मेरे प्यारे बच्चों, ये केरल में चलाया गया था। तो अगर मैं आंसर की बात करूं तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न, गांधी जी के विदेशी वस्तुओं के बहिष्कार के आंदोलन का लक्ष्य था पूर्ण स्वतंत्रता, ब्रिटिश विरोधी भावना पैदा करना, कल्याण राज्य को प्रोत्साहन, कुटीर उद्योगों को प्रोत्साहन। तो अगर मैं आंसर की बात करूं तो मेरे प्यारे बच्चों, आंसर हो जाएगा कुटीर उद्योगों का प्रोत्साहन। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखेगा, जापानी सहयोग से स्थापित किया गया नवीनतम और सबसे बड़ा शिपयार्ड कौन सा है? विशाखापत्तनम में हिंदुस्तान शिपयार्ड, कोची शिपयार्ड, कोलकाता में गार्डन रिच वर्कशॉप, मुंबई में मझगांव डॉक। तो आंसर क्या हो जाएगा? तो मेरे प्यारे बच्चों, आंसर हो जाएगा Kochi shipyard. Option number V जो है ये करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखेगा, किस प्रधानमंत्री ने वास्तविक नियंत्रण रेखा के संबंध में हस्ताक्षर करके भारत चीन संबंधों में नरमी लाई थी? लाल बहादुर शास्त्री, पीवी नरसिम्हा राव, चंद्रशेखर, वीपी सिंह। किस प्रधानमंत्री ने वास्तविक नियंत्रण रेखा के संबंध में हस्ताक्षर करके भारत चीन संबंधों में नरमी लाई थी? पीवी नरसिम्हा राव। आंसर क्या हो जाएगा? तो मेरे प्यारे बच्चों, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वी।
अगला प्रश्न देखेगा, निम्नलिखित में से किस वस्तु की मांग लोचदार है? विद्युत, औषधि, चावल, दिया सलाई की डिबिया। किस वस्तु की मांग लोचदार है? वस विद्युत। आंसर क्या हो जाएगा? तो मेरे प्यारे बच्चों आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। उनतीसवां क्वेश्चन देखेगा, कौन सी अक्रिय गैस गहरे समुद्र के गोताखोरों द्वारा शोषण के लिए वायु में उपस्थित नाइट्रोजन के स्थान पर प्रयोग की जाती है? Neon, argon, krypton, helium. Helium gas. तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा option number D. So guys अगला प्रश्न देखेगा, अगला प्रश्न हमारा है, वायु वायुयान का आविष्कार किसने किया था? Orville Wright and Wilbur Wright, Sir Frank Whittle, Michael Faraday, Christian Huygens से। तो वायुयान का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? Orville Wright and Wilbur Wright. Answer क्या हो जाएगा? तो मेरे प्यारे बच्चों आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अच्छा, अगर आपसे ये पेपर में पूछ लिया जाए कि हवाई जहाज का आविष्कार किसने किया था, तो हवाई जहाज का आविष्कार राइट्स ब्रदर्स के द्वारा किया गया था। इकतीसवां क्वेश्चन देखेगा, द्रव चालित मशीनें किस सिद्धांत से काम करती हैं? न्यूटन सिद्धांत, जूल सिद्धांत, पास्कल सिद्धांत, प्लवन सिद्धांत। द्रव चालित मशीनें किस सिद्धांत से काम करती हैं? पास्कल सिद्धांत। तो अगर मैं आंसर की बात करूं तो आंसर क्या हो जाएगा? तो मेरे प्यारे बच्चों आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न हमारा है, किस वर्ष में भारत के राष्ट्रपति ने आंतरिक अर्थव्यवस्था के कारण आपात स्थिति लागू की थी? उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ पचहत्तर। किस वर्ष में भारत के राष्ट्रपति ने आंतरिक अव्यवस्था के कारण आपात स्थिति लागू की थी? वर्ष 1975 में। तो आंसर क्या हो जाएगा? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न देखेगा, किस राज्य का नाम हाल ही में परिवर्तित किया गया है? झारखंड, उड़ीसा, पश्चिम बंग, आंध्र प्रदेश। किस राज्य का नाम हाल ही में परिवर्तित किया गया है? पश्चिम बंग का नाम हाल ही में परिवर्तित किया गया है। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अमीर खुसरो ने किसके विकास में अग्रगामी की भूमिका निभाई? ब्रजभाषा, अवधी, खड़ी बोली, भोजपुरी। अमीर खुसरो ने किसके विकास में अग्रगामी की भूमिका निभाई? तो मेरे प्यारे बच्चों खड़ी बोली। तो आंसर की अगर मैं बात करूं तो प्यारे बच्चों आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन हमारा है कि तैमूर लंग ने किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया? अलाउद्दीन खिलजी, बहलोल लोदी, फिरोज तुगलक, नसरुद्दीन महमूद तुगलक।
किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया था? नसरुद्दीन महमूद तुगलक। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। छत्तीसवां क्वेश्चन, अशोक ने अपने सभी अभिलेखों में एक रूपता से किस प्राकृत का प्रयोग किया है? अर्ध मागधी, शौरसेनी, मागधी, अंगिका। मागधी। आंसर क्या हो जाएगा? तो मेरे प्यारे बच्चों आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अशोक से कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट हैं, उन्हें जान लीजिए। अशोक ने कलिंग पर आक्रमण कब किया था? तो अशोक ने कलिंग पर आक्रमण 261 ईसा पूर्व में किया था। अशोक ने कौन से धर्म को अपनाया था? तो अशोक ने बौद्ध धर्म को अपनाया था। अशोक, अशोक के शिलालेखों की खोज किसके द्वारा की गई? तो अशोक के शिलालेखों की खोज जेम्स प्रिंसेप के द्वारा की गई थी। तो ये सारे फैक्ट आपको ध्यान में रखने हैं। सो गाइस अगला प्रश्न देखेगा, रेशा फसलें निम्नलिखित में से कौन सी हैं? गन्ना, जूट, अलसी, कपास, मक्का, तंबाकू, कपास, संजूट, सन, कपास, मक्का। रेशा फसलें निम्नलिखित में से कौन सी हैं? तो मेरे प्यारे बच्चों रेशा फसलें जो है ना, कपास, संजूट है। तो अगर मैं आंसर की बात करूं, आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। अड़तीसवां क्वेश्चन देखेगा, निम्नलिखित में से कौन सी भाषाएं हाल ही में प्राचीन भाषाएं घोषित की गई हैं? कन्नड़ एवं तेलुगु, तमिल एवं मलयालम, तमिल एवं मराठी, बांग्ला एवं उर्दू। हाल ही में कौन सी भाषाएं प्राचीन भाषाएं घोषित की गई हैं? कन्नड़ एवं तेलुगु। तो आंसर क्या हो जाएगा? तो प्यारे बच्चों आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा। अगला प्रश्न हमारा है, भारत का सबसे बड़ा बैंक कौन सा है? भारतीय रिजर्व बैंक, भारतीय state bank, central bank of India, bank of India. Bharat का सबसे बड़ा बैंक की बात हो रही है तो भारत का सबसे बड़ा जो बैंक है वो है भारतीय रिजर्व बैंक। तो आंसर क्या हो जाएगा? तो मेरे प्यारे बच्चों आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। अच्छा, अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई थी, तो मेरे प्यारे बच्चों भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना 1 जुलाई 1955 को हुई थी। अच्छा, भारतीय रिजर्व बैंक का हेडक्वार्टर कहां पर स्थित है? तो भारतीय रिजर्व बैंक का हेडक्वार्टर मुंबई में स्थित है। भारतीय रिजर्व बैंक के पहले गवर्नर कौन थे? तो भारतीय रिजर्व बैंक के पहले गवर्न-, गवर्नर थे सर ऑसबोर्न ए स्मिथ। वर्तमान में गवर्नर कौन है इस समय प्रेजेंट टाइम में भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास। तो ये सारे फैक्ट आपको ध्यान में रखने हैं। ठीक है, चालीसवां क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, सबसे अधिक डाकघर पोस्ट ऑफिस किस देश में? भारत, जापान, चीन या फ्रांस? तो आंसर क्या हो जाएगा? सबसे अधिक डाकघर भारत में है। ऑप्शन नंबर एक से करेक्ट हो जाएगा। इकतालीसवां क्वेश्चन देखेगा, उर्दू किस भाषा का शब्द है? तुर्की, फारसी, अरबी, संस्कृत। उर्दू किस भाषा का शब्द है? तो मेरे प्यारे बच्चों उर्दू जो है ना ये तुर्की भाषा का शब्द है। तो आंसर क्या हो जाएगा? तो मेरे प्यारे बच्चों आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न हमारा है गाइस कि अवमूल्यन शब्द का अर्थ है अन्य मुद्रा की तुलना में स्वदेशी मुद्रा के मूल्य को घटाना, बी है स्वदेशी मुद्रा के मूल्य में बढ़ोतरी करना, सी है स्वदेशी मुद्रा के बदले में नई मुद्रा मुद्रा जारी करना, नई मुद्रा जारी करना, उपरोक्त में से कोई नहीं। अवमूल्यन शब्द का अर्थ क्या होता है? अन्य मुद्रा की तुलना में स्वदेशी मुद्रा के मूल्य को घटाना। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण एएसआई निम्नलिखित विभागों मंत्रालयों में से किसका संलग्न कार्यालय है? संस्कृति, पर्यटन, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, मानव संसाधन विकास। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण एएसआई निम्नलिखित विभागों मंत्रालयों में से किसका संलग्न कार्यालय है? संस्कृति। तो अगर मैं आंसर की बात करूं तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखेगा, कार्बेट नेशनल पार्क किस जिले में स्थित है? Nainital, Chamoli, Almora, Haridwar. Corbett national park किस जिले में स्थित है? तो मेरे प्यारे बच्चों कार्बेट नेशनल पार्क जो है ना ये नैनीताल में स्थित है। तो अगर मैं आंसर की बात करूं आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखेगा सभी बच्चे, निम्नलिखित में से किस मुगल सम्राट को हिंदी गीतों की रचना का श्रेय प्राप्त है? बाबर, अकबर, जहांगीर, शाहजहां। किस मुगल सम्राट को हिंदी गीतों की रचना का श्रेय प्राप्त है? आंसर क्या हो जाएगा? तो मेरे प्यारे बच्चों आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जहांगीर। अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से कौन एकाधिकार का एक उदाहरण है? स्पिक, भारतीय railway, HMT, Hindustan Unilever limited. निम्नलिखित में से कौन एकाधिकार का एक उदाहरण है? तो एकाधिकार का उदाहरण है भारतीय रेलवे। तो आंसर क्या हो जाएगा? तो आप कह सकते हैं आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की? Vivekananda, Ramakrishna Paramahamsa, M G Ranade, Keshav Chandra Sen. Ramakrishna mission की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो रामकृष्ण मिशन की स्थापना स्वामी विवेकानंद के द्वारा की गई थी। तो आंसर क्या हो जाएगा? तो प्यारे बच्चों आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। काली मुद्रों की सबसे मान्य परिभाषा है, यह गैरकानूनी आय है, यह बिना बताई गई एवं छिपाई गई आय है, यह ऐसी आय है जिसका औचित्य नहीं है, यह, यह वह आय है जिस पर कर अवचन नहीं हुआ है। तो यह वह आय है जिस पर कर अपचन नहीं हुआ है। तो आंसर क्या हो जाएगा? तो प्यारे बच्चों आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, अगला प्रश्न देखेगा सभी बच्चे। अगला प्रश्न क्या है कि वेदों को अपौरुषेय क्यों कहा गया है? क्योंकि वेदों की रचना देवताओं द्वारा की गई है, क्योंकि वेदों की रचना पुरुषों द्वारा की गई है, क्योंकि वेदों की रचना ऋषियों के द्वारा की गई है, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आंसर हो जाएगा क्योंकि वेदों की रचना देवताओं के द्वारा की गई है। आंसर क्या हो जाएगा? तो मेरे प्यारे बच्चों आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। पंजशीर घाटी कहां पर स्थित है? लेबनान, अफगानिस्तान, भारत, दक्षिण कोरिया। पंजशीर घाटी कहां पर अवस्थित है? तो पंजशीर जो घाटी है ना मेरे प्यारे बच्चों ये अफगानिस्तान में स्थित है। कहां पर स्थित है? अफगानिस्तान। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, जो यश से युक्त हो के लिए एक शब्द क्या होगा? यशस्वी, यशोदा, यशुमती, यशी। जो यश से युक्त होता है उसे क्या कहते हैं? तो मेरे प्यारे बच्चों जो यश से युक्त होता है उसे हम कहते हैं यशस्वी। तो अगर मैं आंसर की बात करूं तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। खाक में मिलना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? खूब ढूंढना, बर्बाद होना, चापलूस होना, मारा जाना। खाक में मिलना तो आप कह सकते हैं बर्बाद होना। तो आंसर क्या हो जाएगा? तो मेरे प्यारे बच्चों आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। मान लीजिए अगर ऑप्शंस में नष्ट कर देना दिया हो तो आप उस पर भी टिक कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, पीठ ठोकना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? बढ़ावा देना, कष्ट देना, रहस्य बताना, साहस दिखाना। पीठ ठोकना, तो पीठ ठोकना इसका मुहावरा क्या होगा? तो पीठ ठोकना इसका मुहावरा होता है बढ़ावा देना। तो आंसर क्या हो जाएगा? तो मेरे प्यारे बच्चों आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, बुद्धि बल से बड़ी होती है किस लोकप्रिय कहावत का अर्थ है? अंधे के हाथ बटेर, अधजल गगरी छलकत जाए, अकल बढ़िया भैंस, अपनी ढपली अपना राख। बुद्धि बल से बड़ी होती है किस लोकप्रिय कहावत का अर्थ है?
बुद्धि बल से बड़ी होती है, इसको आप कह सकते हैं अक्ल बड़ी या भैंस। तो आंसर क्या हो जाएगा? तो मेरे प्यारे बच्चों आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि निम्न में किस शब्द की वर्तनी शुद्ध है? कौशल्या कैसे लिखा जाता है? कौशल्या को लिखने का तरीका क्या है? तो अगर आप लोग कौशल्या लिखते हैं ना तो कौशल्या ऐसे लिखा जाता है। तो आंसर क्या हो जाएगा? तो मेरे प्यारे बच्चों आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। विषाद शब्द का विपरीत अर्थक शब्द कौन सा है? देखिए आप इसे विपरीत अर्थक शब्द भी बोल सकते हैं और विलोम शब्द भी बोल सकते हैं। तो विलोम शब्द क्या होगा विषाद का? तो विषाद का विलोम शब्द होता है हर्ष। हर्ष होगा क्या? मैं करेक्ट हूं या नहीं हूं? वैसे तो मेरे हिसाब से विषाद का विलोम शब्द आहद होना चाहिए, आहद ये होना चाहिए मेरे हिसाब से। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। निम्न में से किसकी मातृभाषा हिंदी नहीं थी? इंदिरा गांधी, मोरारजी देसाई, अटल बिहारी वाजपेयी, चौधरी चरण सिंह। निम्न में से किसकी मातृभाषा हिंदी नहीं थी? मोरारजी देसाई की मातृभाषा हिंदी नहीं थी। तो आंसर क्या हो जाएगा? तो आप कह सकते हैं ऑप्शन नंबर वी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। अखियां हरि दर्शन की भूखी कैसे रहे रूप रस रांची ए बतिया सुन रूखी। उपरोक्त पंक्तियों में किस रस का प्रयोग हुआ है? संयोग श्रृंगार, वियोग श्रृंगार, हास्य रस या करुण रस। तो इसमें किस रस का प्रयोग हुआ है? क्या बोल रहा है कि अखियां हर दर्शन की भूखी हैं, प्रभु श्री राम चौदह वर्ष को वर्षों के लिए वनवास को जा रहे हैं। प्रभु के दर्शन के लिए अयोध्यावासी की जो आंखें हैं उनकी वियोग में उनकी जो अखियां हैं भूखी हैं। तो अयोध्यावासी जो है वो विलाप कर रहे हैं। तो जहां पर विलाप की अगर बात आए तो वहां पर कौन सा रस होता है? वियोग श्रृंगार। तो आप इसे कह सकते हैं वियोग श्रृंगार, दुख प्रकट करना। तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर वी करेक्ट हो जाएगा। मैला आंचल के रचनाकार कौन है भाई? राजेंद्र सिंह बेदी, गुरुदयाल सिंह, फणीश्वरनाथ रेणु, भैरव प्रसाद गुप्त। मैला आंचल के रचनाकार कौन है? तो मेरे प्यारे बच्चों फणीश्वर नाथ रेणु जो है ना, ये मैला आंचल के रचनाकार हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। रस सिद्धांत का आदि प्रवर्तक कौन है? भरत मुनि, भानुदत्त, विश्वनाथ, भामह। रस सिद्धांत का आदि प्रवर्तक कौन है? तो मेरे प्यारे बच्चों रस सिद्धांत का आदि प्रवर्तक जो है ना, ये माना जाता है भरत मुनि को। तो ऑप्शन नंबर ए जो है करेक्ट हो जाएगा।
और इन्हें रस का आदि आचार्य भी कहा जाता है। तो पेपर में कुछ भी कहीं से भी पूछा जा सकता है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। अगला प्रश्न देखिएगा, कै विरहिन को मीच दे कै आपा दिखराए, आठ पहर का दीछड़ा मुंह पै सहा ना जाए। उपरोक्त पंक्तियों में किस रस का प्रयोग हुआ है? वियोग श्रृंगार रस, संयोग श्रृंगार रस, शांत रस या भक्ति रस? वियोग श्रृंगार रस। पढ़ने से ही पता चल रहा है कि इसमें दुख प्रकट किया जा रहा है, तो जहां दुख प्रकट किया जाए वहां हो जाता है वियोग श्रृंगार रस। तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, सो गाइस अगला प्रश्न हमारा है, अति रस बोले वचन कठोर, वेगी देखाऊं मूढ़ नत आजू, उलटूं मही जग लग तब राजू। उपरोक्त पंक्तियों में किस रस का प्रयोग हुआ? हास्य रस, रौद्र रस, भयानक रस या करुण रस? तो मेरे प्यारे बच्चों इसमें रौद्र रस का प्रयोग हुआ है, तो आंसर क्या हो जाएगा? तो आप कह सकते हैं आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर we correct हो जाएगा। करेक्ट है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो मेरे प्यारे बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, पचपन खंबे लाल दीवारें किसकी कृति है? मनु भंडारी, उषा प्रियंवदा, मृणाल पांडे, शिवानी। पचपन खंबे लाल दीवारें, लाल दीवारें किसकी कृति है? तो यह कृति जो है ना, ये उषा प्रियंवदा की कृति है। तो आंसर क्या हो जाएगा? तो अगर मैं आंसर की बात करूं, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वी। आधे अधूरे किस लेखक की कृति है? धर्मवीर भारती, भीष्म साहनी, मोहन राकेश, राजेंद्र यादव। आधे अधूरे किस लेखक की कृति है? तो मेरे प्यारे बच्चों आधे अधूरे जो है ना, ये मोहन राकेश की कृति है। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। निर्देश प्रश्न संख्या, यहां पर आपको शुद्ध वाक्य की पहचान करनी है। तो चार ऑप्शंस आपके सामने हैं, यहां पर आपको शुद्ध वाक्य की पहचान करनी है। आप कहां जा रहे हैं, ये आपका जो है शुद्ध वाक्य हो जाएगा। पहले पढ़ लीजिए, उसके बाद आंसर दीजिए। अभी तक मैंने आपको जो भी क्वेश्चंस कराए हैं उनमें कोई ना ट्रिक प्रयोग होगा, सिर्फ आपको पढ़ना है और थोड़ा सा दिमाग लगाना है। अच्छा 66 क्वेश्चन देखिएगा और आंसर आपको बताना है। 66 में शुद्ध वाक्य कौन सा हो जाएगा? ऐसी एकाध बात और सुनने में आती है, आंसर क्या हो जाएगा? तो मेरे प्यारे बच्चों आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। 67 का आंसर क्या होगा? पढ़िए फिर आंसर दीजिए। 67 में आपका हमारा विचार तो यही है, ये आपका शुद्ध वाक्य हो जाएगा। आंसर क्या हो जाएगा? Option number D. उसी प्रकार से अगला प्रश्न देखेगा, यहां पर आपको शुद्ध वाक्य की पहचान करनी है। यहाँ गाय का शुद्ध दूध मिलता है, यहाँ शुद्ध गाय का दूध मिलता है, यहाँ गाय दूध का शुद्ध मिलता है, यहाँ दूध गाय का यहाँ मिलता है।
यहाँ गाय का शुद्ध दूध मिलता है। तो अगर मैं आंसर की बात करूं, आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, 69 क्वेश्चन देखेगा, यहां पर भी आपको शुद्ध वाक्य की पहचान करनी है। ये पुस्तकें छात्र को बांट दो, ये आपका शुद्ध वाक्य हो जाएगा। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वी। अगला प्रश्न देखेगा, सो गाइस अगला प्रश्न क्या है, यहां पर आपको शुद्ध वाक्य की पहचान करनी है। राम और सीता वन को गए, ये आपका शुद्ध वाक्य हो जाएगा। तो आंसर क्या हो जाएगा? तो कह सकते हैं ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, प्रश्न देखेगा, यहां पर देखिए आपको सही वर्तनी वाले शब्द की पहचान करनी है। ज्वालामान मान कैसे लिखा जाता है, लिखने का तरीका क्या रहेगा? ये सही होगा, ये सही होगा, ये सही होगा, ये या ये सही सही होगा, तो ये सही हो जाएगा। तो आंसर क्या हो जाएगा? Option number A. Gitanjali के जो रचयिता हैं ये कौन है? रवि-, रविंद्रनाथ टैगोर, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, शरद चंद्र चट्टोपाध्याय, पृथ्वीसेन मित्र। तो गीतांजलि के रचयिता कौन है? तो गीतांजलि के रचयिता है मेरे प्यारे बच्चों रविंद्रनाथ टैगोर। इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा, तो आप कह सकते हैं ऑप्शन नंबर ए। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। भारत दुर्दशा किसकी कृति है? गुप्त, पंत, भारतेंदु हरिश्चंद्र, सेनापति। भारत दुर्दशा किसकी कृति है? तो भारत दुर्दशा जो है ना, भारतेंदु हरिश्चंद्र की ये कृति है। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा option number C. Next question हमारा है, चांद का मुंह टेढ़ा है किस लेखक की रचना है? यशपाल, नागार्जुन, मुक्तिबोध, अमृत राय। चांद का मुंह टेढ़ा है किस लेखक की रचना है? तो मेरे प्यारे बच्चों चांद का मुंह टेढ़ा है ये जो है ना मुक्तिबोध की रचना है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखेगा, कितने अक्षरों के समूह को गण कहा जाता है? दो, तीन, चार या पांच। तो कितने अक्षरों को गण कहा जाता है? तो कुल तीन अक्षरों को, तीन अक्षरों के समूह को गण कहा जाता है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो मेरे प्यारे बच्चों ऑप्शन नंबर वी सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखेगा, सो गाइस अगला प्रश्न हमारा, जो सब कुछ जानता है के लिए एक शब्द क्या होगा? सर्वज्ञ, मितभाषी, अभेद, नास्तिक। जो सब कुछ जानता है के लिए एक शब्द क्या होगा? तो जो सब कुछ जानता है उसको हम कहते हैं सर्वज्ञ। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A.
सो गाइस अगला प्रश्न देखेगा, अधिवेशन शब्द में कौन सा उपसर्ग सन्निहित है? तो मैंने आपको क्या बताया था कि स्टार्टिंग का जो शब्द होता है वो आपका उपसर्ग होता है और लास्ट वाला जो शब्द होता है वो आपका प्रत्यय होता है। तो अधिवेशन में प्रयुक्त उपसर्ग क्या हो जाएगा? अद, अधि, अप या अन? अधि हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो मेरे प्यारे बच्चों ऑप्शन नंबर we correct हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, कमल का पर्यायवाची शब्द निम्न में से कौन नहीं है? पयोज, कुबलय, अब्द या अंबुज। कमल का पर्यायवाची शब्द निम्न में से कौन नहीं है? अब्द जो है ना, अब्द, ये कमल का पर्यायवाची शब्द नहीं है। पयोज हुआ, कुबलय हुआ, अंबुज हुआ, ये सभी शब्द कमल के पर्यायवाची शब्द हो जाएंगे। तो आंसर क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सो गाइस अगला प्रश्न, यमुना का पर्यायवाची शब्द निम्न में से कौन नहीं है? कालिंदी, रवितनया, अर्कजा, भिलंगा। यमुना का पर्यायवाची शब्द निम्न में से कौन नहीं है? देखिए भिलंगा जो है ना, भिलंगा, ये यमुना का पर्यायवाची शब्द नहीं है। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न देखेगा सभी बच्चे, मन रे तन कागद का पुतला, लागे बूंद बिनस जाए छिन में गर्व करे क्यों इतना। उपरोक्त पंक्तियां में किस रस का प्रयोग हुआ है? भक्ति रस, संयोग श्रृंगार, करुण रस या शांत रस। तो इसमें किस रस का प्रयोग हुआ है? तो इसमें हुआ है शांत रस का प्रयोग हुआ है। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न क्या है कि मैं तो गिरधर के संग जाऊं, गिरधर मेरी सांचो प्रीतम, देखते रूप लुभाऊं। उपरोक्त पंक्तियों में किस रस का प्रयोग हुआ है? भक्ति रस, करुण रस, अद्भुत रस, श्रृंगार रस। तो इसमें किस रस का प्रयोग हुआ है इन पंक्तियों में? तो इन पंक्तियों में मैं मेरे प्यारे बच्चों श्रृंगार रस का प्रयोग हुआ है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो आप कह सकते हैं ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखेगा, धोखा ना दो भैया मुझे इस भांति आकर के यहाँ मझधार में मुझको बहाकर तात जाते हो कहाँ, सीता गई तुम भी चले मैं भी ना जीऊंगा यहाँ, सुग्रीव बोले साथ में सब जाएंगे वानर वहां। उपरोक्त पंक्तियां किस रस का प्रयोग हुआ है? वीर रस, करुण रस, भयानक रस या भक्ति रस। तो इसमें हुआ है भक्ति रस का प्रयोग। तो आंसर क्या हो जाएगा? तो मेरे प्यारे बच्चों आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखेगा, बुंदेली हिंदी की किस उपभाषा समूह की बोली है? पूर्वी हिंदी, पश्चिमी हिंदी, पहाड़ी हिंदी, बिहारी हिंदी। बुंदेली हिंदी की किस उपभाषा की बोली है? तो मेरे प्यारे बच्चों बुंदेली जो है ना, है हिंदी की पश्चिमी हिंदी की उपभाषा समूह की बोली है। तो आंसर क्या हो जाएगा? तो मेरे प्यारे बच्चों आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वी।
अगला प्रश्न देखेगा सभी बच्चे, कुकुरमुत्ता किस कवि की कविता है? निराला, अज्ञेय, सुमित्रानंदन पंत, नागार्जुन। कुकुरमुत्ता किस कवि की कविता है? तो कुकुरमुत्ता जो है ना सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की कविता है। तो आंसर क्या हो जाएगा? तो कह सकते हैं ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, आचार्य भरत ने कितने रसों का उल्लेख किया है? सात, आठ, नौ या दस। आचार्य भरत ने कितने रसों का उल्लेख किया है? तो मेरे प्यारे बच्चों आचार्य भरत ने कुल आठ रसों का उल्लेख किया है। तो आंसर क्या हो जाएगा? तो आप कह सकते हैं ऑप्शन नंबर वी जो है करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न क्या है कि शांत शन नाटे रसा स्मृता कहकर नौवे रस की शांत प्रतिस्थापना किसने की? दंडी, भानुदत्त, उद्भट, पंडितराज। आंसर हो जाएगा उद्भट। ऑप्शन नंबर सी जो है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे, वाक्य रसाकतम काव्यम कथन किसका है? आनंदवर्धन, कुंतक, मम्मट, विश्वनाथ। आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों विश्वनाथ। तो डी ऑप्शन जो है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, श्रृंगार को रसराज की संज्ञा किसने दी? भोजराज, आनंदवर्धन, भवभूति, भरतमुनि। श्रृंगार को रसराज की संज्ञा किसके द्वारा दी गई थी? तो मेरे प्यारे बच्चों श्रृंगार को रसराज की जो संज्ञा है ना ये भोजराज के द्वारा दी गई थी। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो आप कह सकते हैं ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, काव्य शास्त्र के अनुसार रसों की सही संख्या है आठ, नौ, दस या ग्यारह। काव्य शास्त्र के अनुसार रसों की सही संख्या कितनी होती है? तो मेरे प्यारे बच्चों नौ होती है। तो आंसर क्या हो जाएगा? तो आप कह सकते हैं आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वी। गणों की संख्या अच्छा कितनी होती है? छह, आठ, दस या बारह। गणों की संख्या कितनी होती है? तो मेरे प्यारे बच्चों गणों की जो संख्या होती है कुल आठ होती है। तो आंसर क्या हो जाएगा? तो मेरे प्यारे बच्चों आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वी। अगला प्रश्न क्या है? दोहा और सोरठा किस प्रकार के छंद हैं? समवर्णिक, सममात्रिक, अर्धसममात्रिक, विषममात्रिक। दोहा और सोरठा किस प्रकार के छंद है? तो मेरे प्यारे बच्चों दोहा और सोरठा जो है ना ये अर्ध सममात्रिक छंद है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो आप कह सकते हैं आंसर हो जाएगा option number C. Next question देखिएगा, दोहा और रोला के संयोग से बनने वाला छंद है। पीयूष वर्ष, तोटक, छपै, कुंडलियां। दोहा और रोला के सहयोग से बनने वाला छंद को हम क्या कहते हैं? इसे हम कहते हैं मेरे प्यारे बच्चों कुंडलियां। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, हिंदी में छंद शास्त्र का सर्वाधिक विस्तृत विवेचन किस ग्रंथ में हुआ है? भिखारीदास कृत छंदोवर्ण पिंगल में, मतीराम कृत छंद सार में, देवकृत शब्द रसायन में, चिंतामणि कृत रस विलास में, भिखारीदास कृत छंदोवर्ण पिंगल में। तो आंसर क्या हो जाएगा? तो मेरे प्यारे बच्चों आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, छपै के प्रथम चार चरण किस छंद के होते हैं? बरवे, रोला, उल्लाला, दोहा। छपै के प्रथम चार चरण किस छंद के होते हैं? तो आंसर क्या हो जाएगा? तो मेरे प्यारे बच्चों रोला इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। अब यहां पर देखेगा प्रश्न संख्या पचानवे से अट्ठानवे, नीचे दिए गए प्रश्नों में काव्यांश काव्य पंक्ति दी गई उसमें प्रयुक्त अलंकार हेतु चार चार विकल्प दिए गए हैं, जिसमें एक सही है, आपको सही विकल्प चुनना है। तो यहां पर देखिए आपको सही विकल्प की पहचान करनी थी। क्वेश्चन क्या है? पिय निकट जाके नहीं घास चांदनी ताही, पिय निकट जाके नहीं घाम चांदनी ताही। इसमें कौन सा अलंकार होगा? लटानुप्रास अलंकार, छेकानुप्रास अलंकार, वृत्तानुप्रास या स्रस्तानुप्रास अलंकार? तो इसमें हो जाएगा लाटानुप्रास अलंकार। तो आंसर क्या हो जाएगा? तो मेरे प्यारे बच्चों आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। नवजीवन, नवजीवन दो घनश्याम हमें, इसमें कौन सा अलंकार होगा? यमक, श्लेष, विप्सा या अनुप्रास? तो इसमें हो जाएगा श्लेष अलंकार। तो आंसर क्या हो जाएगा? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वी। देखिए जब भी श्लेष अलंकार से अगर आपसे प्रश्न अगर पूछा जाए तो श्लेष अलंकार का अर्थ क्या होता है? तो श्लेष का अर्थ क्या होता है? चिपका हुआ या मिला हुआ। जब एक ही शब्द से हमें विभिन्न अर्थ मिलते हों तो उसे हम क्या कहते हैं? तो उसे हम कहते हैं श्लेष अलंकार। यानी जब किसी शब्द का प्रयोग एक बार ही किया जाता है लेकिन उसमें अर्थ कई निकलते हैं तो वो श्लेष अलंकार कहलाता है। जैसे कि नव जीवन दो घनश्याम हमें, यानी अर्थ एक है लेकिन मतलब उसके जो मतलब हैं वो बहुत सारे हैं। अगला प्रश्न देखेगा, के की रब की नुपुर ध्वनि सुन जगती जगती की भूख प्यास, इसमें कौन सा अलंकार होगा? असंगति, श्लेष, यमक या दृष्टांत? तो मेरे प्यारे बच्चों इसमें हो जाएगा यमक अलंकार। तो आंसर क्या हो जाएगा? तो आप कह सकते हैं आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। देखिए जब भी आपसे यमक अलंकार से प्रश्न अगर पूछा जाए, जब एक शब्द दो या दो अधिक बार होता है और दोनों बार उसके अर्थ अलग अलग होते हैं तो वो अलग यमक अलंकार कहलाता है। एक ही शब्द जब दो या दो से अधिक बार आए तथा उनका अर्थ अलग अलग हो तो वहां पर यमक अलंकार होता है। एक ही शब्द दो बार आए, ठीक है, जैसे कि के की रब की नुपुर ध्वनि, जगती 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 दो बार आया इसमें, तो इस प्रकार से आप पहचान सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है रघुपति राघव राजा राम, इसमें कौन सा अलंकार होगा? वीप्सा, पुनरुक्ति, विरोधाभास या अनुप्रास। अब देखिए रा रा रा, रा भी आया, इसमें भी रा आया, यानी रा रा की जो आवृत्ति वो बार बार आई है, तो जब भी ऐसा हो, जब भी ऐसा हो तो वहां पर कौन सा अलंकार होता है? तो वहां पर होता है अनुप्रास अलंकार। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। शांत रस का स्थायी भाव क्या होता है भाई? शोक, घृणा, निर्वेद या भक्ति। तो मेरे प्यारे बच्चों, शोक का स्थायी भाव होता है, सॉरी, शांत रस का स्थायी भाव होता है निर्वेद। क्या होता है? निर्वेद। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अच्छा, अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि शोक का स्थायी भाव क्या होता है, तो मेरे प्यारे बच्चों शोक का स्थायी भाव होता है करुण। क्या होता है? करुण। भक्ति का स्थायी भाव क्या होता है? रति या दास्य कह सकते हैं आप लोग। अच्छा, घृणा का स्थायी भाव क्या होता है? घृणा का स्थायी भाव होता है भीतर रस। तो ये सारे जो चीजें आपको फैक्ट आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन, चौपाई किस प्रकार का छंद है? मात्रिक, वार्णिक, मुक्त या इनमें से कोई नहीं। चौपाई किस प्रकार का छंद है? तो चौपाई जो है ना गाइस, ये मात्रिक छंद है। तो आंसर क्या हो जाएगा? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है।